इस माध्यम से भी आप शास्त्रीय गायन में, शास्त्रीय नृत्य में डूब सकते हो, इसके रहस्य जान सकते हो। और खाली शास्त्रीय गायन, शास्त्रीय नृत्य नहीं, जो भी गायन है, जो भी नृत्य है इस पृथ्वी पर, सबके राज आप जान सकते हो, आप रस ले सकते हो। जब कला को हम विस्तार की ओर ले जाते हैं तो कोई कला बंद नहीं रहती। जैसे जैसे आप काम करते जाते हो, काम करते जाते हो, और मैं ये बात कह रहा हूँ साधकों से कि जो अनंत की प्राप्ति की साधना में लगे हुए हैं, तो वो जब, और सच में कलाओं में जो काम हुआ, मैं आपको कहता हूँ, वो सन्यासियों ने किया। जो भी कलाएँ आज आप देख रहे हो इस पृथ्वी पर, चाहे गायन हो, शास्त्रीय गायन हो, शास्त्रीय नृत्य हो, चित्रकला हो, शिल्पकला हो, जो भी कलाएँ आज आप देख रहे हो इस पृथ्वी पर, उसमें जो ठीक से काम किया, सच्चे अर्थ में काम किया, सच्चा जिसने रस लिया और काम करते करते जिसने परम स्वाद का अनुभव किया, तो वो सन्यासी ने, क्योंकि सन्यासी सभी ओर से मुक्त था। न उसे कोई जरूरी है कि ऑडियंस मिले, उसकी तारीफ करे तो ही वो शिल्प बनाए या चित्र बनाए या नृत्य करे। ये प्रागट्य हुआ एकांत में और वो डूबता गया, डूबता गया, डूबता गया। उसी, वो जो अनुभव था उसी को मैं ठीक से वैज्ञा-, वैज्ञानिक रूप दे रहा हूँ कि आप कोई भी साधक इसमें डूब के ये रहस्य जान सकता है। जो फर्क है वो केंद्र का, कि केंद्र बहिर्गामी है आपका और ये आपको, ये आपकी सहजता है। मैं ऐसा नहीं कहता कि नहीं आपको पब्लिक परफॉर्मेंस में रस नहीं होना चाहिए, मैं ऐसा नहीं कह रहा। मैं ऐसा नहीं कहता कि नहीं आपको अंतर्मुखी होना है, बहिर्मुख नहीं होना है, आपकी कला को दिखाना, ऐसा नहीं कह रहा हूँ। आपको देखना है, समझना है आपकी सहजता, आपकी सहज शक्ति किस ओर बह रही है। आपको रस है कि चलो ऑडियंस को मैं अट्रैक्ट करूँ, तो भी कोई बात नहीं, आप उसी में जा सकते हो, हर अनुभव से आप निकल सकते हो। लेकिन अगर आपने <clears throat> कला को बांधा नहीं तो आप अनंत रूप जो परमात्मा का है उसे जान सकते हैं। मैं इसके साथ जुड़ी एक घटना को जैसे कि समझ लो, कोई एक व्यक्ति को चित्र में रस होता है, इसका क्या आध्यात्मिक राज है? तो मैं आपको कहूं कि हमारे जो सात शक्ति केंद्र है, शक्ति के चक्र है, वो जैसे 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 प्रज्वलित होते जाते हैं, शुद्ध होते जाते हैं, वैसे वैसे आपका रंग में रस बढ़ता जाता है। जरूरी नहीं कि आप पेंटिंग ही करो, लेकिन आप रंग से प्रभावित हो सकते हो। आप ऐसे रंग इस पृथ्वी पर देख सकते हो जो सामान्य मनुष्य की आंख नहीं देख सकती। जैसे जैसे आपके भीतर के चक्र प्रभावित होते जाते हैं तो आप अंदर बाहर ऐसे रंग के अनुभव कर सकते हो कि जो सामान्य आंख मनुष्य की ये रंग नहीं देख सकती। ग्रीन तो ग्रीन में इतने सैड है इस पृथ्वी पर। परमात्मा, मैं हमेशा कहूंगा परम कलाकार परमात्मा, कलाकार को ही आगे बढ़ना है। तो परम कलाकार को मिले बिना अगर उसका जीवन समाप्त हो गया तो जीवन ऐसे ही गया, व्यर्थ। और सभी कलाकार है, सभी मनुष्य एक अर्थ में कलाकार ही है। तो जैसे जैसे हमारे शक्ति के केंद्र है प्रज्वलित होते जाएंगे, तुम्हें रंग में रस आता जाएगा। छोटा सा उदाहरण दूं, जैसे कि आपका काम केंद्र है शुद्ध होता जाएगा। इसका कुछ ऐसी कुछ ऐसी कुछ बातें हैं कि मैं शब्दों में अगर आपको कह दूं तो उससे मन हो जाता है, मन बन जाता है, धारणा बन जाती है, तो आप अनुभव से वंचित रह सकते हो। लेकिन कुछ ऐसे उदाहरण है समझने के लिए, जैसे कि काम के अंदर शुद्ध होता जाएगा तो भीतर का एक जामली कलर है, जामली गहरा ब्लूइश कलर, वो आपको बहुत ज्यादा पसंद कर, कर, करने लगोगे आप। ज्यादा गहरा ब्लूइश शेड है या जाम्बली कलर है, जाम्बली वायोलेट जिसे हम कहते हैं, वो कलर प्रभावित होता है, अंदर दर्शन होता है या उसका अनुभव आप कर सकते हो। ऐसे एक रंग है जैसे कि सहस्त्रार को शक्ति छूती है या सहस्त्रार खुलता है जिसका, तो गोल्डन प्रकाश है जो आप अनुभव करते हो भीतर, सूर्य जैसे बाहर आता है और उसकी जैसे किरण होती है, तो ऐसा प्रकाश है वो भीतर आप अनुभव कर सकते हो। और ऐसा होता है कि चित्रकार हैं, अगर जागृति को ध्यान में ले, लेकर अपना चित्र करता जाए, करता जाए, करता जाए, तो उसे पता चलेगा कि उसका जो रंग का टेस्ट है वो बदलता जाएगा। क्योंकि जैसे जैसे आपके चक्र, शक्ति के चक्र खिलते जाएंगे, वैसे वैसे आपके जो बाहर के रंग के शेड है वो भी बदलते जाएंगे। आप वही चित्र बनाते हो, एक पेड़ बनाते हो, उस पर पत्ता लगाते हो, फूल बनाते हो, लेकिन जैसे जैसे आप गहराई में जाते जाओगे और जो रंग के अनुभव आते जाएंगे तो आपके बाहर के शेड बदल सकते हैं।
आध्यात्म में जो, मंदिरों में जो आध्यात्मिक कला, आध्यात्मिक साधना के साथ कलाएँ जोड़ी गई, इसके ये रहस्य थे कि एक बार समझ लो कि एक पेंटर सहस्रार चक्र से इतना प्रभावित, चक्र को छूता है तो गोल्डन कलर कुछ ना कुछ गोल्डन शेड लाने का प्रयत्न करेगा।
प्रभावित हो जाता है इतना कि वो हर चित्र में।
किसी ना किसी अर्थ में वो गोल्डन तो डाल ही देगा कि नहीं, गोल्डन चाहिए इस पे, लेकिन वो अनुभव अपने भीतर का है। और इस बात से चित्रकार परिचित नहीं, क्योंकि हमारी कला टूट गई, आध्यात्मिक साधना से टूट गई, तो चित्रकार बिखर गया। कलाकार इस पृथ्वी पर <clears throat> ऐसी स्थिति है कला में होना कि वो परमात्मा से बहुत नजदीक है, बहुत नजदीक। खाली जो फर्क है वो केंद्र का, कि आपकी शक्ति सहजता से बहिर्गामी है या अंतर्गामी। और बहिर्गामी है तो भी कोई डरने की जरूरत नहीं। आप प्रेक्षकों में काम करते जाओ, पैसा लेते जाओ, आपका प्रेक्षक बढ़ाने की प्रक्रिया उसमें लगते जाओ, लेकिन परमात्मा ने ऐसा इस पृथ्वी पर अपना जाल फैला के रखा है कि जब तक आप उस स्वरूप में एक नहीं होगे या उसको नहीं मिलोगे, आपको चुका चुका ही लगेगा। चाहे आपके पूरी पृथ्वी आपकी तारीफ क्यों ना करती हो, आपके गाने की, जो जो कलाकारों ने इस पृथ्वी पर सारे अवार्ड ले लिए, वो मेरी बात समझ जाएँगे कि सारे अवार्ड मिल गए, प्रेक्षक मिल गए, तारीफ होने लगी, फिर भी जीवन चुका चुका। क्योंकि जीवन का संबंध प्रेक्षकों के साथ नहीं, पैसों के साथ नहीं, परम आनंद आधारित नहीं। अगर परम आनंद आधारित होता तो वो परम आनंद होता ही नहीं। परम आनंद संपूर्ण स्वतंत्र, किसी पर आधारित नहीं, क्योंकि वो परमात्मा का प्रसाद। तो परमानंद तब घट सकता है जब आप स्वयं के केंद्र पर आते हो, आप अपनी स्पेस में, आप अपनी आत्मा में आते हो। और इस पृथ्वी पर आज भी आप देखोगे सारी कलाएँ जो अलग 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 रूप से प्रदर्शित हो रही है, जैसे कि चित्र तो वो अलग कला हो गई, संगीत अलग कला हो गई, नृत्य अलग कला हो गई। ऐसा नहीं, ठीक से चित्रकार काम करेगा, ठीक से अपने भीतर ठीक से काम करेगा, अपना केंद्र संभालते या अपने को समझते समझते, अपना अंतर निरीक्षण करते करते, अपने प्रदेश को जानते जानते, तो वो नृत्य तक पहुँच ही जाएगा। ये इसका राज है, रहस्य है, बहेगी कला।
वो विस्तृत ही हो जाएगा, वो सभी कलाओं में भीतर से उसको रस आने ही लगेगा। कविता हो, शिल्प हो, सारी कलाएं, ऐसी कलाएं हैं इस पृथ्वी पर जो अभी प्रकट है, अप्रगट है, सभी में रस आने लगेगा। एक छोटा सा उदाहरण दूं, जैसे कि समझ लो आप गाना, और ये उदाहरण मैं तुम्हें किसी किताब में पढ़कर नहीं दे रहा, किसी को सुनकर नहीं दे रहा, ये मैं मेरे जीवन की घटना कहूं। मैं तुम्हें पू-, मेरे जीवन का जो समझ लो कि मैं संगीत लूं तो मेरा संगीत का प्रारंभ हुआ फिल्मी गानों से। पहले मैं फिल्मी गाने, जो भी मैं जब छोटा था, जित-, जितने भी फिल्मी गाने थे मैंने गाए ही होंगे उसके साथ। एक।